हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का Ashish singh lecture की इस लेटेस्ट लाइव स्ट्रीमिंग में। माई सेल्फ रेनू गहलोत और हम लोग पढ़ रहे हैं आपकी 12th class की biology की बुक का चैप्टर नंबर सेकंड। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर को। तो सबसे पहले तो very good evening to all of you और स्टार्ट करते हैं हम हमारे आज के लेक्चर को। और आज का लेक्चर हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले तो very good evening to all of you, आप सभी को वेरी गुड इवनिंग। और प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने क्या पढ़ के कंप्लीट किया था, याद है आप लोगों को? बताओ। चलो सबसे पहले तो very good evening to all of you. हाँ, वेरी गुड इवनिंग। चलो तो स्टार्ट करें आज का लेक्चर हम। तो ध्यान से सुनो, आज के लेक्चर के अंदर हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। आज के लेक्चर के अंदर हम Pollination पढ़ने वाले हैं, परागण पढ़ने वाले हैं। क्लियर? और इसको ये हम इनडायरेक्टली क्या बोल सकते हैं कि युग्मकों का स्थानांतरण। युग्मकों का स्थानांतरण हम लोगों ने बात करने वाले हैं। मतलब युग्मक निर्माण हम लोगों ने पढ़ लिया था कि मेल गैमेट कैसे बनेगा, फीमेल गैमेट कैसे बनेगा। अब हम करेंगे उन गैमेट को ट्रांसफर। क्लियर? तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का लेक्चर। लेक्चर नंबर फाइव है और चैप्टर नंबर सेकंड है। और हमारा टॉपिक कौन सा चल रहा है? परागण, जो किसका पार्ट है? जो इस सेकंड टॉपिक का पार्ट है, निषेचन पूर्व संरचनाएं। इसमें मैंने आपको बताया था दो टॉपिक होते हैं निषेचन पूर्व घटनाओं में, दो टॉपिक हैं आपके। पहला है आपका युग्मक निर्माण। पहला क्या है? युग्मक निर्माण। तो हमने युग्मक निर्माण कर लिया, मेल गैमेट बना लिया, फीमेल गैमेट बना लिया। मतलब हमने मेल पार्ट की पूरे की बात कर ली, एंड्रोशियम क्या होता है, उसमें स्टेमन क्या होता है, फिर उसके अंदर सबकी बात कर ली, लघु बीजाणु धानी की और लघु बीजाणु धानी की संरचना की, फिर अंदर लघु बीजाणु कैसे बनते हैं, लघु बीजाणु से परागकण कैसे बनते हैं। क्लियर? फिर वही हमने बात कर ली स्त्री केसर की, गुरु बीजाणु धानी की, गुरु बीजाणु का निर्माण, फिर उसके बाद में हमने भ्रूण कोश का निर्माण देख लिया और न मादा युग्मक का निर्माण भी देख लिया। अब हम क्या देखने वाले हैं? युग्मक का स्थानांतरण। युग्मक का जिसे हम क्या बोलते हैं? परागण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? परागण। अब ध्यान से सुनो, दो लेक्चर के अंदर हम इस पूरे टॉपिक को पढ़ेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से सुनना। ये थोड़ा सा आपकी ncert में घुमा के दे रखा है तो मैं उसको आपको और अच्छे से समझाऊंगी। बोर्ड के अंदर देखो तो डिफरेंस वाला क्वेश्चन बनता है, वन मार्क में, वन मार्क्स में डेफिनेशन का क्वेश्चन बन जाता है। क्लियर, इसके एग्जाम्पल से क्वेश्चन बन जाता है बोर्ड में। वही NEET में देखो तो इस परा-, परागण वाले टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए हैं NEET के अंदर। मतलब कहीं ना कहीं जो ये Pollination वाला टॉपिक है इससे बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए हैं आपके किसके अंदर, आपके बोर्ड में भी और NEET में भी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आप मार्क करो, ठीक है। ये चैप्टर ही पूरा बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें सारे पॉइंट इतने इंपॉर्टेंट है कि कहीं से भी क्वेश्चन बन सकता है। क्लियर? अब देखो, बट हाँ क्वेश्चन फिक्स है कि जैसे अगर मान लो मेल गैमेट से क्वेश्चन बनेगा तो लघु बीजाणुधानी की संरचना का चित्र वाला बन जाएगा, उसकी संरचना को समझाइए। क्लियर है, परागकण की संरचना को समझाइए, ये क्वेश्चन बन जाएगा। वहीं अगर बात करें फीमेल गैमेट से तो उसमें भ्रूण कोश से क्वेश्चन बनता है। क्लियर है, उसमें गुरु बीजाणुधानी, गुरु बीजाणु का निर्माण, इससे क्वेश्चन नहीं बनता है, उससे क्वेश्चन बनता है भ्रूण कोश की संरचना को समझाइए। क्लियर है, वो सात कोशिकीय आठ केंद्र की संरचना होती है उसको बताइए, कितनी बार समसूत्री विभाजन होता है, ये सब क्वेश्चन बनेंगे। यही इसमें बनेगा कि पर परागण स्वपरागण में अंतर बताओ, ठीक है, स्वयुग्मन सजात पुष्पीकरण ये क्या होता है, इनको बताओ, तो वो मैं आपको बताऊंगी कि कैसे क्वेश्चन बनता है। क्लियर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो हमारे आज का टॉपिक क्या है? परागण। कौन सा टॉपिक है हमारा आज का टॉपिक है? Pollination. क्लियर, फ्लावर की चारों पार्ट्स पढ़ लिए हम लोगों ने, एंड्रोशियम को भी हमने डिटेल में पढ़ लिया, गाइनोशियम को भी हमने डिटेल में पढ़ लिया। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं? Pollination के बारे में बात करने वाले हैं, परागण के बारे में बात करने वाले हैं। अब जल्दी से सभी बच्चे ध्यान से सुनो, जल्दी से सभी बच्चे हैशटैग जितकर टाइप करेंगे एंड then फिर हम आज के सेशन को स्टार्ट करेंगे। जल्दी से सभी लोग हैशटैग जितकर टाइप करेंगे एंड then हम लोग आज के सेशन को स्टार्ट करेंगे। फिर करें जल्दी से टाइप सभी लोग, मैं बता रही हूँ ना बहुत प्यारा सेशन होने वाला है आज का। क्लियर है, मतलब ये Pollination वाला टॉपिक बहुत ही शानदार है। क्लियर है, देखो आपकी ncert में इसको घुमा के दे रखा है, वो भी मैं आपको बताऊंगी कि आपकी ncert ने इसको कैसे घुमा के दे रखा है कंफ्यूज करने के लिए। मोस्टली बच्चों को तो समझ में ही नहीं आता है कि ncert ने ऐसे घुमा के दिया हुआ है उसको। क्लियर, तो चलो स्टार्ट करते हैं। परागण क्या होता है, देखो हमने क्या देखा, हमने देखा एक होता है हमारा क्या, परागकोश, ये क्या है, पुंकेसर है, इसके पास में क्या है, ये परागकोश। एक होता है हमारा स्त्री केसर।
ध्यान से सुनो, एक क्या होता है? स्त्री केसर। ये क्या है? स्त्री केसर, स्त्री केसर। ये क्या है? पुंकेसर। अब ध्यान से सुनना मेरी बात, इस पुंकेसर के इस परागकोश में ये क्या है? परागकोश। परागकोश में क्या बनते हैं? परागकण। परागकोश में क्या बनते हैं? परागकण बनते हैं। चलो ये परागकण बन गए। अब ये परागकण यहाँ पर बन गए, इसके अंदर भी बहुत सारे परागकण हैं और इसके अंदर भी बहुत सारे परागकण हैं। अब स्फुटन हुआ, परागकण क्या आ गए? बाहर आ गए। अब ध्यान से सुनना, परागण की डेफिनेशन का बता रही हूँ। परागकण का, किसका? परागकण का परागकोश से स्त्री केसर के वतिकाग्र पर, ये स्त्री केसर का कौन सा वाला भाग है? ये स्त्री केसर का वतिकाग्र वाला भाग है। क्लियर? तो ध्यान से सुनो, यहाँ पर ये क्या है? परागकण है। तो ध्यान से सुनो, डेफिनेशन क्या बोल रही है कि परागकोश से या फिर परागकण का परागकोश से स्त्री केसर की वतिकाग्र पर पहुंचना। वापस से सुनना, परागकण का परागकोश से निकलकर स्त्री केसर के वतिकाग्र पर पहुंचना, मतलब परागकण का इस परागकोश से बाहर निकलकर कहां पर, इस स्त्री केसर की वतिकाग्र पर पहुंचना क्या कहलाता है? परागण कहलाता है, Pollination कहलाता है। देखो हमने नर युग्मक बना लिए, मादा युग्मक बना लिए। अब लैंगिक जनन में क्या होता है? नर युग्मक मादा युग्मक मिलता है तभी तो क्या बनता है? भ्रूण बनता है, निषेचन होता है। अब उसके लिए हमने देखो नर युग्मक बनाया हमने परागकोश में, यहाँ पर परागकण के अंदर नर युग्मक है, वही मादा युग्मक है यहाँ पर बीजांड के अंदर भ्रूण कोश में। अब देखो ये भ्रूण के यहाँ पर देखो, यहाँ पर कहीं पर क्या होगा, यहाँ पर आपका बीजांड है, बीजांड में क्या है? भ्रूण कोश है, भ्रूण कोश में तीन एंटीपोडल सेल है, दो सिनर्जिड सेल है और एक आपकी क्या है बीच में अंडकोशिका है। तो ये है मादा युग्मक, ये है नर युग्मक। अब ये मादा युग्मक नर युग्मक यहाँ मिलेंगे कैसे? तो परागकण का परागकोश से, परागकण का परागकोश से स्त्री केसर की वतिकाग्र पर पहुंचना क्या कहलाता है? आपका परागण कहलाता है, Pollination कहलाता है। अब ध्यान से सुनो, डेफिनेशन मैं यहाँ लिख देती हूँ आप लोगों के लिए। क्लियर?
परागकण का परागकोश से, परागकण का परागकोश से स्त्री केसर की वतिकाग्र तक स्थानांतरण। क्या कहलाता है आपका? परागण कहलाता है, Pollination कहलाता है। अब ध्यान से सुनना, बात करेंगे Pollination के टाइप्स की। मैं अलग टाइप से बताऊंगी, आपकी बुक में अलग टाइप से दे रखा है, तो कंफ्यूज मत होना। एट द एंड में आपको पूरा पॉइंट समझ में आ जाएगा कि आपकी बुक ने क्या दे रखा है और आपसे क्या पूछा गया है। क्लियर? देखो ओवरऑल बात करते हैं जो हम 10th क्लास से पढ़ के आए हैं उसी पे आगे हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। परागण जो होता है दो प्रकार का होता है। क्लियर? अभी कोई बच्चा बुक के ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है, मैं बोलूंगी जब आपको बुक पढ़ना है। ध्यान से सुनना, परागण जो होता है दो प्रकार का होता है। परागण कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का, ठीक है। परागण जो होता है दो प्रकार का हो गया। पहला है आपका स्वपरागण। स्वपरागण, ध्यान से सुनना, पहला है आपका स्वपरागण, फिर है आपका परपरागण। अब ये जो स्वपरागण है, स्वपरागण को दो पार्ट्स में फर्दर डिवाइड किया जाता है। स्व, स्वपरागण को फर्दर टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, स्वयुग्मन और सहजात पुष्पीकरण। सहजात पुष्पीकरण। वहीं अगर हम बात करें इस परपरागण को, इसको हमने क्या बोला, इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं ऑटोगेमी, इसको हम बोलते हैं जिटेनोगेमी। चलो मैं हिंदी में लिख देती हूँ, ऑटोगेमी। इसको हम बोलते हैं जिटेनोगेमी। क्या होता है इनकी डेफिनेशन अभी मैं बताऊंगी आपको, बिल्कुल सोचने की जरूरत नहीं है। जी जिटेनोगेमी, इसको हम बोलते हैं आपका जीनोगेमी।
और ओलोगेमी, ठीक है, इसे हमने ऑटोगेमी बोला, इसे हमने क्या बोला आपका, ऑटोगेमी बोला, क्लियर है। और इसे हम बोलते हैं एलोगेमी। अब ध्यान से सुनना, आपकी बुक में क्या दे रखा है, आपकी बुक ने इस स्वपरागण को, सेल्फ Pollination को खा गई आपकी बुक बीच में से। आपकी बुक ने डायरेक्ट क्या किया, परागण की डेफिनेशन दी, फिर उसने क्या कर दिया, पहले नंबर पर स्वयुग्मन बता दिया, दूसरे नंबर पर सजात पुष्पीकरण बता दिया और तीसरे नंबर पर पर परागण बता दिया। क्लियर? वापस सुनो, आपकी बुक ने क्या करा, आपकी बुक ने पहले Pollination की डेफिनेशन समझाई, उसके बाद में उसके टाइप्स नहीं बताए, आपकी बुक ने डायरेक्ट सेल्फ Pollination को क्या करा, उड़ा दिया, ठीक है, ये कट कर दिया। इसमें पहले क्या दे रखा है, स्वयुग्मन दे रखा है, फिर दे रखा है सजात पुष्पीकरण और फिर दे रखा है परपरागण। तो ध्यान से समझो, ये जो स्वयुग्मन और सजात पुष्पीकरण है ये स्वपरागण के ही पार्ट है, सेल्फ Pollination के ही पार्ट है। क्लियर? मुझे बताओ इतना समझ में आया, यस या नो? कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए आपको, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। बताओ, सेल्फ Pollination, इसे हमने बोला क्रॉस Pollination. सारे नाम लिख दिए ताकि एग्जाम में कोई सा भी नाम पूछे आपका आंसर सही हो, और आपको सारे नाम याद रखने हैं, ध्यान से सुनना। एग्जामिनर का मन हुआ तो ही वो स्वयुग्मन देगा, अगर उसका माइंड चेंज हो गया तो वो ऑटोगेमी दे देगा, वो लिख देगा ऑटोगेमी की डेफिनेशन लिखो ऐसे हिंदी में लिख के, ठीक है। क्योंकि जनरली बच्चे क्या करते हैं, हम hindi medium से हैं, हम हिंदी की टर्म ही याद करेंगे, इंग्लिश की टर्म हम याद नहीं करेंगे। तो आपको हिंदी के साथ इंग्लिश भी याद करनी है, क्योंकि एग्जामिनर इस इंग्लिश की टर्म को ऐसे लिख देगा आपको। क्लियर है? अब बात करते हैं हम आपका स्वपरागण क्या होता है, किसकी बात करते हैं, किसकी बात कर रहे हैं, स्वपरागण की।
स्वपरागण में क्या होगा, ध्यान से सुनो, स्वपरागण में परागकण उसी पादप पर जाएगा, ठीक है। मैंने क्या बताया, परागण क्या है आपका, परागकण का परागकोश से कहां पर जाना, वतिकाग्र पे जाना परागण कहलाता है। अब स्वपरागण का पहला पार्ट पढ़ते हैं हम, स्वयुग्मन। अभी समझ में आ जाएगा आपको स्वयुग्मन। देखो मान लो ये आपका क्या है, प्लांट है। इस प्लांट पे क्या बना रही हूं मैं, ये फ्लावर बना रही हूं, ठीक है। अब इस प्लांट में क्या होगी, ऑब्वियसली बात है प्लांट है तो क्या है यहाँ पर, ये परागकोश है, बीच में क्या है, वतिकाग्र है। क्लियर है, ये फ्लावर बनाया। अब ध्यान से सुनो, एक ही पुष्प क्या है, एक ही पुष्प, एक ही पुष्प, ये कॉमन है किसमें, स्वयुग्मन के लिए। ये बात आपको याद रखनी है कि इसमें पुष्प एक ही होता है, मतलब एक ही पुष्प के परागकण, उसी पुष्प का परागकण उसी पुष्प की वतिकाग्र पर जाएगा, मतलब यहां से परागकण निकला और यहीं पर वतिकाग्र पर चला गया। तो जब परागकण उसी पादप के उसी पुष्प की, ध्यान से सुनो, प्लांट भी सेम है, उसी पादप के उसी पुष्प की वतिकाग्र पर जाएगा तो उसे हम बोलेंगे स्वयुग्मन। तो ध्यान से सुनो, जब परागकण उसी पादप के उसी पुष्प की, उसी पुष्प की कहां पर जाता है, वतिकाग्र पर। जब परागकण उसी पादप के उसी पुष्प की वतिकाग्र पर जाता है, ठीक है, मतलब फ्लावर सेम है, इनडायरेक्टली आप बोलोगे फ्लावर क्या है, सेम, प्लांट क्या है, सेम। क्लियर? तो स्वयुग्मन ऑटोगेमी क्या होता है, जब परागकण उसी पादप के उसी पुष्प की वतिकाग्र पर जाता है तो उसे हम बोलते हैं स्वयुग्मन। उसे हम क्या बोलते हैं, स्वयुग्मन बोलते हैं। उसके बाद देखो बात करते हैं सेकंड आपका सजात पुष्पीकरण। सजात पुष्पीकरण, इसमें क्या है देखना, वही आपका ये फ्लावर, इसमें मान लो ये पुंकेसर, यहाँ पर भी बना दो। अब क्या बनानी है, वतिकाग्र बनानी है। ध्यान से सुनना, इसके अंदर क्या होगा, प्लांट तो सेम होगा, मतलब पादप तो सेम होगा। जब परागकण उसी पादप के अन्य पुष्प पे, मतलब इसका परागकण इसकी वतिकाग्र पर जाएगा, और मतलब पुष्प सेम होगा। तो ध्यान से सुनो, जब परागकण उसी पादप के अन्य पुष्प की, उसी पादप के दूसरे पुष्प की वतिकाग्र पर जाता है, मतलब कहीं ना कहीं इसके अंदर प्लांट तो आपका क्या रहेगा, सेम रहेगा, बट जो फ्लावर है, फ्लावर क्या हो जाएगा, डिफरेंट हो जाएगा। फ्लावर क्या हो जाएगा, डिफरेंट हो जाएगा, अलग हो जाएगा। बताओ आया समझ में? देखो ये दोनों ही स्वपरागण है, मतलब उस पुष्प का परागकण उसी पादप पर जाएगा, उस पुष्प का परागकण मतलब पादप इसमें एक ही रहेगा, ठीक है। अब उसको हमने फ्लावर के बेसिस पे टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। स्वयुग्मन में हमने क्या करा, स्वयुग्मन में हमने परागकण को उसी फ्लावर की, मतलब सेम फ्लावर पर ही, ठीक है, इसी का परागकण लिया और इसी की वतिका ली और वहां पर परागण हो गया, ठीक है, तो वो कहलाएगा हमारा स्वयुग्मन। वहीं अगर बात करें प्लांट तो सेम है, परंतु यहाँ पर फ्लावर अलग-अलग है कि उस, उसी पादप के अन्य पुष्प की वतिकाग्र पर जा रहा है, मतलब दूसरे फ्लावर पर जा रहा है। प्लांट सेम है, फ्लावर अलग-अलग है, ये इंपॉर्टेंट है। और कहीं ना कहीं जब इसका आनुवंशिक रूप से ये क्या होंगे, बिल्कुल सेम ही होंगे, जो नया पादप बनेगा वो बिल्कुल जेनेटिकली सेम ही होगा इसमें। बताओ, देखो स्वयुग्मन की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसलिए डायरेक्ट यहाँ पर लिखा रही हूं। पहले बात करते हैं प्लांट की। प्लांट जो होता है सेम होता है, फ्लावर भी होता है सेम होता है। और सजात पुष्पीकरण में क्या होता है, प्लांट तो सेम होता है, फ्लावर जो होता है, फ्लावर जो होता है कैसा होता है? डिफरेंट होता है। प्लांट सेम होता है, फ्लावर जो होता है वो डिफरेंट होता है। वहीं अगर बात करें हम पर परागण की, तो पर परागण क्या है? पर परागण क्या है, चलो मैं यहाँ बता देती हूँ आपको। उससे पहले मुझे एक बात बताओ स्वयुग्मन की, कि क्या यहाँ पर विभिन्नताएं आएगी क्या? बिल्कुल नहीं आएगी। यहाँ पर परागकण उसी पुष्प पादप की वतिकाग्र पर गया है, मतलब कहीं ना कहीं ये प्लांट जेनेटिकली सेम ही है, तो इसमें वेरिएशन नहीं आएगी, इसके अंदर वेरिएशन नहीं आएगी, विभिन्नताएं नहीं आएगी स्वपरागण में। परंतु परपरागण में क्या होता है, ध्यान से सुनो, परपरागण में क्या होता है, ये एक प्लांट है, ये दूसरा प्लांट है, क्लियर? देखो ये फ्लावर बना देते हैं हम, मान लो इसमें ये परागकण है, ये वतिकाग्र हो गई। ध्यान से सुनना, इसके अंदर क्या होगा, जब एक पादप के या फिर एक पादप का परागकण अन्य पादप के, एक पादप का परागकण अपनी ही जाति के, ध्यान से सुनो, जब परागकण अपनी ही जाति के दूसरे पादप के पुष्प की वतिकाग्र पर जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, आपका क्रॉस Pollination बोलते हैं। मतलब परागकण यहाँ से निकला और दूसरे पादप के फ्लावर पर गया और उसे हमने क्या बोला, उसे हमने बोला आपका पर परागण। तो इसमें क्या होता है, प्लांट कैसा होता है, डिफरेंट होता है। अब ऑब्वियसली बात है, अगर प्लांट डिफरेंट है तो फ्लावर भी क्या होगा, फ्लावर भी डिफरेंट होगा। बताओ, प्लांट डिफरेंट है तो क्या फ्लावर डिफरेंट नहीं होगा?
तो इसमें आप बोल सकते हो कि एक पादप के पुष्प के परागकण उसी जाति के अन्य पादप के, देखो डेफिनेशन लिख देती हूं मैं आप लोगों के लिए, एक पौधे के पुष्प के परागकण उसी, सॉरी परागकण, हाँ, उसी जाति के, उसी जाति के अन्य पादप के पुष्प की वतिकाग्र पर जाता है, तो उसे आप क्या बोलोगे? आपका पर परागण बोलोगे, क्रॉस Pollination बोलोगे, एलोगैमी बोलोगे, जिटेनोगे, सॉरी एलोगैमी बोलोगे, जीनोगैमी बोलोगे। देखो जीनोगैमी, एलोगैमी, क्रॉस Pollination, ये सब इसी के नाम है बेटा। किसी से भी क्वेश्चन आ सकता है। एग्जामिनर ने बोल दिया जीनोगैमी की डेफिनेशन लिखो, मतलब आपको पर परागण की डेफिनेशन लिखनी है। एग्जामिनर ने बोल दिया एलोगैमी की डेफिनेशन लिखो, तो भी आपको पर परागण की ही डेफिनेशन लिखनी है। क्लियर है? ये बस इसके अलग अलग नाम है। एग्जामिनर क्या करेगा, इसको हिंदी में क्या लिख देगा, जीनोगैमी। फिर अब आप क्या कर लोगे? कुछ बच्चे तो बड़े स्मार्ट बनेंगे कि हम इंग्लिश याद नहीं करेंगे, बट बेटा इंग्लिश याद करना पड़ेगा। मैं बता रही हूँ ना, टफ नहीं है इंग्लिश याद करना। आपको सिंपल सा क्या करना है, हिंदी के साथ साथ इंग्लिश टर्म भी लिखना है। जितनी बार आप हिंदी टर्म को बोलते हो उतनी बार आपको इंग्लिश टर्म बोलनी है। ऑटोमेटिकली आप देखना आपको अपने आप याद हो जाएगी इंग्लिश टर्म, कुछ मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। क्योंकि एग्जामिनर ने मान लो ऐसे हिंदी में लिख दिया जीनोगैमी को, फिर आप क्या करोगे अगर आपने इंग्लिश टर्म याद नहीं करी तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी ना, इसीलिए ठीक है। तो यहाँ पर अब एक और चीज क्या ऐड कर सकते हैं, यहाँ पर हम ऐड कर सकते हैं इसमें प्लांट भी क्या होगा आपका डिफरेंट, और फ्लावर भी क्या होगा डिफरेंट। क्लियर है? Plant and flower both are different. Clear?
चलो तो देख लो परागण क्या होता है। परागकण से, सॉरी, परागकोश से परागकण का स्त्री केसर की वतिकाग्र पर जाना क्या कहलाता है? परागण कहलाता है। दो परागण का दो प्रकार का होता है, स्वपरागण और परपरागण। अगर प्लांट सेम हो, इसके अंदर क्या होता है? प्लांट सेम होता है, वहीं इसमें क्या होता है? प्लांट डिफरेंट होता है। देख लो आप, इसका स्वयुग्मन में प्लांट सेम आ रहा है, सहजात पुष्पीकरण में प्लांट सेम आ रहा है। तो दोनों के लिए कॉमन फैक्ट है कि जब परागकण उसी पादप की वतिकाग्र पर जाएगा, देखो स्वपरागण की डेफिनेशन क्या है, जब परागकण उसी पादप की वतिकाग्र पर जाएगा। स्वपरागण की डेफिनेशन अगर जब हम बोलेंगे तो उसमें हम फ्लावर का नाम नहीं लेंगे। जब परागकण उसी पादप की वतिकाग्र पर जाता है तो उसे हम स्वपरागण बोलते हैं। अगर एग्जामिनर ने हमें स्वयुग्मन बोला तब हम फ्लावर का नाम लेंगे कि जब परागकण उसी पादप के उसी पुष्प की वतिकाग्र पर जाता है, मतलब सेम फ्लावर, ठीक है। और अगर हमसे पूछा सहजात पुष्पीकरण, तो जब परागकण उसी पादप के अन्य पुष्प की वतिकाग्र पर जाता है, इसमें उसी पुष्प आ जाएगा और इसमें अन्य पुष्प आ जाएगा, और इसमें तो प्लांट ही अलग हो जाएगा। बताओ आया समझ में? बताओ यस या नो आया समझ में? सभी लोग बताएंगे मुझे, समझ में आया या नहीं बताओ। चले आगे, बताओ इनकी डेफिनेशन वगैरह सब क्लियर है या नहीं, यस या नो। चलो अब हम ना क्या कर लेते हैं, पहले इनकी डेफिनेशंस डिस्कस कर लेते हैं और उसके बाद में हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, एक पॉइंट डिस्कस करेंगे कि अगर किसी पादप में स्वपरागण ही होना है तो उस पादप के लिए क्या-क्या मतलब अनुकूलताएं होनी चाहिए कि उस पादप में स्वपरागण ही हो। मतलब उस पादप के पास में ऐसी कंडीशंस होनी चाहिए कि उसमें सिर्फ स्वपरागण ही हो। याद रखना इसमें विभिन्नताएं नहीं आती है, इसमें विभिन्नताएं आती है, वेरिएशन होता है। क्लियर है? जब विभिन्नताएं आएगी, वेरिएशंस आएंगे, तो उसी के कारण क्या होगा, इवोल्यूशन होगा, विकास होगा। तो याद रखना इसमें विभिन्नताएं नहीं आती है, आनुवांशिक रूप से समान होता है प्लांट, इसमें मतलब जो परागण जाता है, और परंतु इसमें आनुवांशिक रूप से समान नहीं होता है जेनेटिकली, और फंक्शनली भी नहीं होता है, क्रियात्मक रूप से भी अलग दिखता है। क्लियर?
तो आपकी ncert में देखो आया समझ में, आपकी ncert में क्या करा, परागण की डेफिनेशन लिखी, फिर लिख दिया स्वयुग्मन क्या होता है, सहजात पुष्पीकरण क्या होता है, पर परागण, एलोगैमी, जीनोगैमी क्या होता है, ये सब लिख दिया। बट हमको, मैंने मतलब आप लोगों को मैंने समझाया है, क्या समझाया है कि परागण दो प्रकार का होता है, स्वपरागण, परपरागण। स्वपरागण के भाग है स्वयुग्मन और सहजात पुष्पीकरण, ठीक है। तो जो आपकी ncert में ये दे रखा है ना, क्लियर है, इससे कंफ्यूज मत होना, ठीक है। अब देखो हम बात करते हैं स्वपरागण की डेफिनेशन की। सॉरी, सबसे पहले हम परागण की डेफिनेशन से बात करते हुए चलते हैं, फिर अनुकूलताएं हम, हम बाद में पढ़ेंगे। पहले हम इनकी डेफिनेशन क्लियर करेंगे अच्छे से, एंड then हम इनकी अनुकूलताओं के बारे में बात करेंगे। परागण Pollination क्या होता है? पराग कणों का पराग कोश से मुक्त होकर, मतलब ये क्या है, ये पराग कोश है, इस पराग कोश से पराग कण का मुक्त होकर मतलब बाहर निकलकर जायांग के वतिकाग्र पर जाना, जायांग या फिर स्त्री केसर की, इस स्त्री केसर की वतिकाग्र पर जाना, पहुंचने की प्रक्रिया को हमने क्या बोला है, परागण बोला है। ये डायग्राम समझ लिए, इसकी डेफिनेशन आप अपने आप लिख दोगे। चीजों को समझने की कोशिश करो, ठीक है। अगर आप समझोगे ना तो लाइफ टाइम नहीं भूलोगे। जनरली बोलते हैं सब लोग बायो बोरिंग होता है, उसको रटना पड़ता है, रटना नहीं पड़ता है, समझना पड़ता है, फील करना पड़ता है, ठीक है। फिर देखो परागण मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, क्लियर है। पहला होता है स्वपरागण, दूसरा होता है परपरागण। स्वपरागण में प्लांट क्या होता है आपका, सेम होता है, ठीक है, सेम प्लांट पर ट्रांसफर होता है, किसका, पोलन ग्रेन का स्टिग्मा पर, और यहाँ पर प्लांट डिफरेंट होता है। यहाँ पर लिख देती हूँ विभिन्नताएं आती है, विभिन्नताएं नहीं आती है, विभिन्नताएं नहीं आती हैं, विभिन्नताएं आती हैं, वेरिएशंस आती हैं, क्लियर। फिर स्वपरागण की देखो, इस प्रक्रिया के अंतर्गत किसी एक पुष्प के पराग कणों का स्थानांतरण उसी पुष्प की वतिकाग्र पर होता है, या फिर ऑब्लिक करके आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। जब यहां पर मैं और लिख देती हूं, जब परागकण, जब परागकण उसी पादप की वतिकाग्र पर। इसमें आपको क्या करना है, इस ऊपर वाली डेफिनेशन में फ्लावर का नाम ले रखा है, बट आप ट्राई करना कि आप फ्लावर वर्ड यूज में ही ना लो इस डेफिनेशन में। क्यों? क्योंकि अगर आपने फ्लावर वर्ड काम में ले लिया तो फिर आप है ना ऑटोगैमी और जिटेनोगैमी में कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। तो आप ट्राई करना कि आप ये वाली डेफिनेशन याद करो, जब परागकण उसी पादप की, जब परागकण उसी पादप की वर्तिकाग्र पर स्थानांतरण होता है, और तो इस प्रक्रिया को हमने क्या बोला है, इस प्रक्रिया को हमने स्वपरागण, स्वपरागण बोला है, ठीक है। दो प्रकार का होता है, स्वयुग्मन ऑटोगेमी, सजात पुष्पीकरण जिटेनोगेमी। क्लियर? चले आगे। फिर देखो स्वयुग्मन की बात करते हैं। स्वयुग्मन क्या है जनरली, अब देखो एक पॉइंट देखो क्या बताया स्वयुग्मन में मैंने आपको, स्वयुग्मन में क्या बताया मैंने, और ये क्या है वतिकाग्र। तो क्या बताया स्वयुग्मन में मैंने कि जब परागकण, क्या बताया, जब परागकण उसी पुष्प की वतिकाग्र पर जाएगा, मतलब फ्लावर क्या है, फ्लावर क्या है, सेम है, और प्लांट भी ऑब्वियसली बात है, प्लांट भी क्या हो जाएगा आपका, सेम हो जाएगा। जब प्लांट सेम है, फ्लावर सेम है, तो इनडायरेक्टली फ्लावर क्या होगा, बाइसेक्सुअल होगा, द्विलिंगी होगा, मतलब मोनोशियस प्लांट होगा, मतलब वह पादप उसके अंदर नर भाग भी है मादा भाग भी है, तो आपका पुष्प कैसा होगा, बाइसेक्सुअल फ्लावर होगा, ठीक है। बाइसेक्सुअल फ्लावर मतलब ऐसा फ्लावर जिसके अंदर मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी है, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी है, मतलब जिसके अंदर एंड्रोशियम भी है आपका गाइनोशियम भी है। तो इसमें एक पुष्प के परागकण उसी पुष्प की, मतलब उसी पुष्प की सेम फ्लावर की वतिकाग्र तक पहुंचते हैं, अतः यह क्रिया केवल द्विलिंगी पुष्पों में ही होती है। स्वयुग्मन किसमें होगा, सिर्फ और सिर्फ बाइसेक्सुअल फ्लावर में होगा, ठीक है, यूनिसेक्सुअल फ्लावर में नहीं होगा। यूनिसेक्सुअल फ्लावर में कैसे होगा, फ्लावर अलग अलग हो जाएगा फिर वहां पर। बताओ आई डेफिनेशन समझ में, क्लियर? चले आगे।
ठीक है, अब देखो बात करते हैं हम सहजात पुष्पीकरण की। किसकी? सहजात पुष्पीकरण की। सहजात पुष्पीकरण देखो बेटा, मैं आपको बार-बार डायग्राम बनाकर इसीलिए बता रही हूँ ताकि आप डायग्राम से ही चीजों को याद करो। जब मैंने आगे समझाया तब डायग्राम बनाया, अब डेफिनेशन वापस रीड करवा रही हूँ तो मैं आपको डायग्राम समझा रही हूँ। सिर्फ एक ही पर्पस है कि आज की क्लास में ही हैंड टू हैंड साथ के साथ आपको सब कुछ समझ में आ जाए विथ डायग्राम। डायग्राम से आप याद करोगे तो आप कभी नहीं भूलोगे उन चीजों को। क्लियर? तो देखो इसके अंदर क्या है सहजात पुष्पीकरण में, इसके अंदर क्या होता है, परागकण उसी पादप की अन्य पुष्प की वतिकाग्र पर जाता है। मतलब plant equal to same, flower is equal to different. एक ही पादप के, एक ही पादप के एक पुष्प के पराग कणों का दूसरे पुष्प की वतिकाग्रता का स्थानांतरण क्या कहलाता है? सहजात पुष्पीकरण, सहजात पुष्पी परागण या फिर जिटेनोगैमी कहलाता है। जब एक पुष्प के परागण उसी पौधे की उसी, उसी पौधे की किसी दूसरे पुष्प की वतिकाग्र पर पहुंचते हैं तो वह सहजात पुष्पीकरण कहलाते हैं। सहजात पुष्पी परागण एक ही पौधे में उपस्थित दो अलग-अलग पुष्पों के बीच होता है। ठीक है, दोनों ही डेफिनेशन है, कोई सी भी याद कर लो सिंपल सी। और मेरे अकॉर्डिंग तो डेफिनेशन याद ही क्यों करनी है, डायग्राम समझो। ठीक है, यद्यपि सहजात पुष्पी परागण क्रियात्मक रूप से पर परागण है, ध्यान से सुनो, यह क्रियात्मक रूप से पर परागण के जैसे लगता है। मतलब जब आप इसे बाहर से देखोगे तो आपको पर परागण जैसे लगेगा। मतलब यहां से यहां तक पराग, मतलब यहां से यहां तक परागकण को स्थानांतरण करने के लिए किसी वेक्टर की जरूरत पड़ेगी। ठीक है, कोई ना कोई कारक चाहिए होगा। ठीक है, तो ये बाहर से देखने पर किसकी जैसे लगता है? आपका पर परागण जैसा लगता है, परंतु आनुवांशिक रूप से ये स्वपरागण के समान ही है। ये इंपॉर्टेंट बात है कि जो आपका, देखो समझना, स्वयुग्मन जो है ये क्रियात्मक रूप से देखो और आनुवंशिक रूप से देखो, ये स्वपरागण के जैसा ही है। क्लियर है? क्रियात्मक रूप से और आनुवंशिक रूप से स्वपरागण जैसा ही है, परंतु जो आपका जिटेनोगैमी है यह क्रियात्मक रूप से, मतलब बाहर से देखोगे तो आपको क्या लगेगा? पर परागण जैसा। क्यों? क्योंकि एक पुष्प से दूसरे पुष्प पर परागकण का स्थानांतरण होगा, कोई ना कोई वेक्टर चाहिए होगा इसको, तो बाहर से देखोगे तो ये आपको क्या लगेगा? आपको पर परागण जैसा लगेगा, परंतु आनुवांशिक रूप से स्वपरागण जैसा है। क्यों? क्योंकि इसमें प्लांट सेम है, प्लांट सेम है, इसका जेनेटिक मटेरियल सेम है।
ठीक है, प्लांट एक ही है, उसी पुष्प का, बस फ्लावर तो डिफरेंट है, जेनेटिक मटेरियल तो सेम है ना पूरे प्लांट का। ठीक है, क्रियात्मक रूप से इंपॉर्टेंट है बहुत, पर परागण जैसा दिखता है जिसमें एक कारक एजेंट सम्मिलित होता है उसको ट्रांसफर करने के लिए। क्लियर है? अतः आनुवांशिक सजात सजात पुष्पी परागण लगभग स्वयुग्मन जैसा होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्योंकि इसमें परागण उसी पादप में जाता है, प्लांट का जेनेटिक मटेरियल तो सेम है ना। बताओ, ये जो दो लाइन बोली है ना, जिटेनोगैमी, फंक्शनली देखोगे आप तो आपको कैसा लगेगा, क्रॉस Pollination जैसा लगेगा, बट जेनेटिकली देखोगे तो आपको वह सेल्फ Pollination जैसा लगेगा। इस लाइन से पूरा इंपॉर्टेंट है, नोट कर लो, क्वेश्चन बनता है। ठीक है, एमसीक्यू में मन हुआ एग्जामिनर का क्वेश्चन डाल देगा वो, ये पॉइंट ऐसे समझ में नहीं आते हैं। ठीक है, चले आगे, फिर बात करते हैं हम पर परागण की। किसकी बात करते हैं? पर परागण की। पर परागण में क्या होता है, सिंपल सी बात है, आई थिंक अब मुझे डायग्राम बनाना नहीं पड़ेगा, बट मैं आपके लिए बना देती हूँ। प्लांट क्या है, डिफरेंट है, यहां से परागकण निकला, यहां पर वतिकाग्र पर गया। ठीक है, तो एक पुष्प का परागकण अन्य पादप की वतिकाग्र पर जाता है। क्लियर है, प्लांट डिफरेंट हो गया इसके अंदर। तो इस विधि में ध्यान से सुनना अच्छा है, बहुत ही भी इंपॉर्टेंट बात है इसमें भी कि क्वेश्चन बनने के मतलब ऐसा नहीं है कि ना, मतलब जो अपन ने 10th क्लास में पढ़ा था वही एज इट इज है। 10th क्लास बोलने वाले तो बच्चे बोलते हैं कि हमने 10th क्लास में ही पढ़ा था ये, उससे थोड़ा अलग, उससे थोड़ा हम एडवांस वर्जन पढ़ रहे हैं। अभी इसके एग्जाम्पल्स देखेंगे ना हम तो और मजा आएगा आपको। ठीक है, तो इस विधि में एक पौधे के पुष्प के परागकण, क्या लिया, एक पौधे के पुष्प के परागकण उसी जाति का, अब जाति तो सेम रहेगी ना, ठीक है, ऐसे तो नहीं है कि आम का परागकण केले के पेड़ पे चला जाएगा और वहां पर क्या हो जाएगा, परागनली बन जाएगी, निषेचन हो जाएगा, नहीं ना, जाति तो सेम होनी चाहिए उसकी कि आम का परागकण आम के पादप पर ही जाएगा, अन्य आम के पादप पर। ठीक है, तो इस विधि में एक पौधे के पुष्प के परागकण उसी जाति के किसी अन्य पौधे के पुष्प की वतिकाग्र पर स्थानांतरित होते हैं, तो इसे परपरागण बोलते हैं। परपरागण को ही एलोगैमी, जीनोगैमी बोलते हैं। इंपॉर्टेंट है, कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है। एग्जामिनर ने बोल दिया क्रॉस Pollination, अब क्रॉस Pollination को हिंदी में कैसे लिखेगा वो, ऐसे लिख देगा क्रॉस Pollination. अब जिसने इंग्लिश में याद नहीं किया उसकी दोबारा बच जाएगी, इसीलिए समझा रही हूँ मैं आपको, ठीक है। कुछ टफ नहीं है, जो फॉर्मूला मैंने बताया ना वो फॉर्मूला अप्लाई करो, आपको सब याद हो जाएगा, इंग्लिश नाम हो याद हो जाएंगे सारे, चाहे कितना ही टफ नाम क्यों ना हो। इस प्रकार से पर परागण दो भिन्न पौधों के नर व मादा युग्मकों के निषेचन से होता है। पौधों में पर परागण की क्रिया द्वारा पुनर्योजन, रिकॉम्बिनेशन एवं विभिन्नताएं उत्पन्न होने की संभावना रहती है। मतलब कहीं ना कहीं इसके अंदर क्या होती है, विभिन्नताएं होती है, विभिन्नताएं होती है तो वेरिएशंस आती है और उसी के कारण इवोल्यूशन होता है, विकास होता है। तो कहीं ना कहीं इसी के कारण क्या हो रहा है, इवोल्यूशन हो रहा है। क्या हो रहा है, इसी के कारण इवोल्यूशन हो रहा है, विकास हो रहा है। बताओ, तो जो इवोल्यूशन हो रहा है वो विकास हो रहा है, वो इसी के कारण हो रहा है, ठीक है। चलें आगे। अब देखो, अब आगे देखो, मात्र यही है, केवल एक प्रकार का परागण है जिसमें परागण के समय आनुवंशिक भिन्न प्रकार के परागकणों का आगमन होता है। कुछ नहीं है, सिंपल सी लाइन है। अब बात करेंगे सबसे पहले हम क्या, स्वपरागण के लिए। एक सेकेंड, उससे पहले ये वाला एक नोट समझो, इंपॉर्टेंट है। इस नोट से बार बार क्वेश्चन बनता है, इस नोट से बार बार क्वेश्चन बनता है। ये क्या है, नोट है, और ये कैसा है नोट, इंपॉर्टेंट। ध्यान से सुनो, इस नोट से क्वेश्चन बनता है। अब कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिसके अंदर दो तरह के फ्लावर होते हैं, ध्यान से सुनना। कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिसमें दो तरह के फ्लावर होते हैं। कौन कौन से, देखो प्लांट का नाम है, कुछ प्लांट ऐसे हैं जैसे कि वायोला, ऑक्जेलिस। अब देखो वायोला को हमने क्या बोला, पानसी बोला, ऑक्जेलिस बोला, कॉमेलिना को हमने कनकोवा बोला। में दो प्रकार के पुष्प होते हैं, मतलब इस प्लांट के अंदर, ये आपका क्या है, कोमेलिना का प्लांट है, इसके अंदर दो तरह के पुष्प है। एक आपके पुष्प है कैसे, ओपन, ओपन फ्लावर, और एक फ्लावर कैसे है आपके, क्लोज।
एक फ्लावर कैसा है? ओपन है। एक फ्लावर कैसा है? क्लोज है। अब ये क्लोज फ्लावर है मतलब कहीं ना कहीं ये फ्लावर हमेशा कैसा रहता है? क्लोज रहता है। अब इस फ्लावर के अंदर ध्यान से सुनना, यहीं पर इसके पुंकेसर होंगे अंदर ही, और यहाँ पर इसकी वर्तिकाग्र होगी। तो इस प्लांट के अंदर, मतलब इस प्लांट के क्लोज फ्लावर के अंदर, इस प्लांट का वह फ्लावर जो क्लोज है उसमें हमेशा क्या होगा? स्वयुग्मन होगा। ध्यान से सुनो, स्वयुग्मन होगा। और इस प्रकार के पुष्प को हम बोलते हैं उन्मूलीय पुष्प। उन्मूलीय पुष्प डायरेक्ट पूछा जाता है, उन्मूलीय पुष्प क्या होते हैं? वह पुष्प जो सदैव बंद अवस्था, बंद ही रहते हैं, कली अवस्था में ही रहते हैं, ठीक है, कभी नहीं खिलते उन्मूलीय पुष्प। अनुन्मूलीय, सॉरी अनुन्मूलीय बोलते हैं उनको, ठीक है, क्या बोलते हैं? अनुन्मूलीय बोलते हैं। क्लियर? और ये क्या है आपके? ओपन फ्लावर है। अब ओपन फ्लावर है मतलब कहीं ना कहीं ये फ्लावर है, ओपन है, तो यहाँ पर मान लो ये अगर बाइसेक्सुअल हुआ तो यहाँ पर कहीं और से परागण भी आ सकता है, ठीक है। तो ये आपके हो गए अनुन्मूलीय पुष्प। कैसे होते हैं? क्लोज फ्लावर होते हैं, मतलब पुष्प हमेशा बंद ही रहते हैं और उन पुष्पों में स्वपरागण ही होता है, स्वयुग्मन ही होता है हमेशा, और इनमें परपरागण भी हो सकता है आपका, ठीक है। क्लोज फ्लावर है। तो देखो कुछ पादप ऐसे होते हैं जिसमें दो प्रकार के पुष्प होते हैं, क्लियर है? Close flower and open flower. Example क्या है? वायोला। एग्जाम्पल याद होने चाहिए, वायोला ऑक्सेलिस कॉमेलिना। उसमें प्लांट में दो तरह के फ्लावर होते हैं, एक होता है आपका अनुन्मूलीय जिसे हम बोलते हैं चेस्मोगैमस। देखो इसको हिंदी में भी लिख रही हूं मैं आपके लिए, चेस्मोगैमस। इसके अंदर फ्लावर कैसा होगा? इसके अंदर आपका पुष्प कैसे होते हैं? खिलते हैं। पुष्प क्या होते हैं आपके? खिलते हैं। तो उसमें पर परागण हो सकता है, ठीक है, सजात पुष्पी परागण हो सकता है, परंतु जो अनुन्मूलीय है क्लीस्मोगैमस है, क्लीस्मोगैमस, ये जो फ्लावर है इसके अंदर क्या होंगे? फ्लावर जो होते हैं पुष्प बंद रहते हैं हमेशा, खिलते ही नहीं है कभी, कभी नहीं खिलते, तो इनमें हमेशा क्या होता है? स्वयुग्मन होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है चेस्मोगैमस क्या होता है, क्लीस्मोगैमस क्या होता है, उन्मूलीय क्या होता है, अनुन्मूलीय पुष्प क्या होते हैं। तो उन्मूलीय पुष्प वह पुष्प जो क्या होते हैं? खिलते हैं, और अनुन्मूलीय पुष्प जो पुष्प खिलते नहीं है, हमेशा बंद अवस्था में रहते हैं, इनमें हमेशा स्वयुग्मन होता है। क्लियर? अब आया समझ में? बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना ये दोनों टर्म, कैस्मोगैमस और क्लिस्मोगैमस।
अब क्या बात कर रहे हैं स्वपरागण की। स्वपरागण जो होता है दो प्रकार का होता है। कौन कौन सा? पहला हो गया आपका स्वपरागण, पहला कौन सा हो गया? पहला हो गया स्वयुग्मन और सहजात पुष्पी परागण हो गया। अब हम बात कर रहे हैं उसके लिए कुछ मतलब अगर प्लांट में हमको मतलब कौन सी कंडीशन है जिसके अंदर सिर्फ स्वपरागण ही होगा, उन कंडीशन की बात करेंगे हम। जिन पादपों में स्वपरागण होता है उनमें कुछ विशेषताएं होती है जो निम्न प्रकार की होती है। सबसे पहले आता है उभयलिंगिता, बाइसेक्सुअल, मतलब पादप कैसा होना चाहिए? उभयलिंगी होना चाहिए। उसका फ्लावर भी कैसा होना चाहिए? बाइसेक्सुअल होना चाहिए। मतलब अगर फ्लावर, मतलब अगर फ्लावर है तो देखो फ्लावर में क्या होना चाहिए? जायांग प्लस क्या आपका पुमंग, दोनों होना चाहिए। फ्लावर में जायांग और पुमंग दोनों होना चाहिए। ये फ्लावर हमको स्वपरागण कराना है ना, ठीक है। अब जरूरी नहीं है कि ना आपके दोनों फ्लावर बाइसेक्सुअल हो, ए ठीक है, मान लो परागण परागकण ऊपर और परागवर्तिका नीचे हो। फिर आता है समकाल परिपक्वता, जिसे होमोगैमी बोलते हैं, ठीक है। होमोगैमी मतलब क्या होना चाहिए कि जो पुंकेसर है, पुंकेसर व वतिकाग्र एक ही समय पर, मतलब साथ साथ, एक ही समय पर मतलब साथ साथ परिपक्व होने चाहिए, ठीक है। मान लो फ्लावर है, ठीक है, फ्लावर के अंदर आपका क्या है, आपका वतिकाग्र भी है, मतलब मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी है, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी है, बट उस फ्लावर के अंदर मैचुरेशन अलग अलग टाइम पे हो रहा है। मतलब आपके परागकण तो मैच्योर हो गए, मतलब पुंकेसर मैच्योर हो गए, पुंकेसर के अंदर परागकण बन गए। अब ये वतिकाग्र तो मैच्योर हुआ ही नहीं, परागकण का मैच्योर हो गए, स्फुटन हो गया, परागकण मुक्त हो गए, परंतु ये वतिकाग्र तो मैच्योर हुआ ही नहीं, तो परागकण तो वेस्ट हो जाएंगे। जब वो परागकण वेस्ट हो जाएंगे तो जब ये वतिकाग्र मैच्योर होगी तो यहाँ पर परागकण ही नहीं है, तो क्या यहाँ पर स्वपरागण होगा? नहीं होगा। तो पहली कंडीशन बाइसेक्सुअल फ्लावर होना चाहिए, बाइसेक्सुअल प्लांट होना चाहिए। दूसरा है समकाल परिपक्वता, दोनों को सम साथ साथ क्या होना चाहिए? परिपक्व होना चाहिए। फिर आता है आपका अनुन्मूलीय, जिसे हम क्या बोलते हैं, क्लिस्मोगैमस। इसके अंदर मतलब इसके अंदर फ्लावर कैसे होने चाहिए?
पुष्प कैसे होने चाहिए? बंद होने चाहिए। तो अगर आपसे कोई पूछे कि अगर किसी पादप में हमें क्या करवाना है, स्वपरागण कराना है, तो उसके लिए अगर किसी पादप में हमें स्वपरागण कराना है तो उसके लिए क्या क्या विशेषताएं होनी चाहिए पादप में? तो पादप कैसा होना चाहिए? बाइसेक्सुअलिटी होनी चाहिए प्लांट के अंदर, आपका होमोगैमी होनी चाहिए, मतलब मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट का मैच्योर होने का समय सेम होना चाहिए। एंड थर्ड, अनुन्मूल्य होना चाहिए, मतलब उसके फ्लावर क्या होंगे, अगर हमेशा क्लोज रहेंगे तो भी उसमें क्या होगा, तो भी उसमें क्या आपका स्वपरागण ही होगा। बताओ, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बनते हैं इनसे बेटा, मैं बता रही हूँ ना, Pollination वाले टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। क्लियर? चलो आगे बात करते हैं। उभयलिंगिता क्या होता है? इस प्रकार के पादप द्विलिंगी पुष्प लगने चाहिए, मतलब प्लांट के ऊपर फ्लावर कैसा होना चाहिए? बाइसेक्सुअल फ्लावर होना चाहिए, ठीक है। फिर आता है आपका समकाल परिपक्वता। इस प्रकार के पौधों में पुमंग व जायांग एक साथ परिपक्व होते हैं तो लक्षणों को समकाल परिपक्वता बोलते हैं। परागकण एवं वर्तिकांग एक ही समय पर परिपक्व होने के कारण स्वपरागण होने की संभावना रहती है। उदाहरण क्या है आपका? मिराबिलिस जलापा और कैथेरेंथस, ठीक है, मिराबिलिस के अंदर। फिर आता है अनुन्मूल्य, मैंने आपको फ्लावर्स का एग्जाम्पल बताई दिए, वायोला, ऑक्सेलिस और कोमेलिना। कुछ पौधों में पुष्प सदैव बंद रहते हैं, ठीक है, ऐसे पुष्पों को उन्मूलीय पुष्प कहते हैं। आवश्यक रूप से क्या होता है, इनमें स्वपरागण होता है। ऐसे अब देखो, अब जब पुष्पों में स्वपरागण हो रहा है, मतलब परागकण को कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है। आप लोगों ने पढ़ा होगा कि परागकण को एक पुष्प से दूसरे पुष्प पर, एक पादप से अन्य पादप के पुष्प ले जाने के लिए क्या चाहिए होते हैं, मकरंद चाहिए होता है, खुशबू चाहिए होती है, ठीक है। तो ये प्लांट कैसे होते हैं, उनमें ना कोई फ्लावर में कोई फ्रेग्रेंस आती है, कोई भी नेक्टर नहीं होता है, ठीक है, अट्रैक्टिव फ्लावर नहीं होते हैं और छोटे होते हैं। कैनकोला, वायोला, ऑक्सेलिस में कैनकोला में अनमूल्य पुष्प भूमिगत होते हैं। अब इंपॉर्टेंट, अगर आपसे पूछ लिया कि किसके अंदर पुष्प जो होते हैं, कैमोलिना के अंदर, कैनकोआ के अंदर आपके जो अनुन्मूल्य पुष्प कैसे होते हैं, भूमिगत होते हैं, अंडरग्राउंड होते हैं, ठीक है। ये जो डायग्राम था कैमोलिना का ही है, ठीक है, इसमें ये अंडरग्राउंड है अनुन्मूल्य पुष्प, ठीक है।
एक सेकेंड। हम्म इस पौधे के वायवीय भाग पर समान पुष्प उन्मूलीय पुष्प होते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, कैस्मोगैमस, अर्थात खुले पुष्प बोलते हैं। तो उसमें उसकी डेफिनेशन दी हुई है, ठीक है, ये वाला पॉइंट इससे रिलेटेड नहीं है। तो हमने क्या देखा, हमने देखा परागण क्या होता है, फिर हमने देखा स्वपरागण क्या होता है, परपरागण क्या होता है। स्वपरागण के प्रकार देख लिए, स्वयुग्मन और सजात पुष्पी परागण। फिर हमने देखा कि किसी फ्लावर में अगर स्वपरागण ही होना है तो उसमें क्या क्या विशेषताएं होनी चाहिए। तो प्लांट कैसा होना चाहिए आपका, बाइसेक्सुअल होना चाहिए, उसके क्या होमोगैमी होना चाहिए, और फ्लावर कैसे होने चाहिए आपके, क्लिस्मोगैमस वाले फ्लावर होने चाहिए। अब हम बात करते हैं कि अगर हमें किसी प्लांट में क्या करवाना है, पर परागण कराना है। अगर क्वेश्चन ये पूछ लिया कि कौन कौन सी कंडीशन है जिसके अंदर प्लांट में पर परागण होता है, कौन कौन सी कंडीशन है जिसके अंदर प्लांट में पर परागण होता है, तो वो कंडीशन बतानी है। तो वो आपकी ये पांच कंडीशन है। पहला क्या है, स्वबंधता, सेल्फ वो सेल्फ स्टेरिलिटी, ठीक है। अभी क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगी। एक लिंगिता, यूनिसेक्सुअलिटी, डेफिनेशंस वगैरह सब अच्छे से समझाऊंगी, ठीक है। थर्ड है आपका भिन्नकाल परिपक्वता और बंधन युति या फिर हर्कोगैमी और विषमवतिकाग्र। क्लियर है? तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, तो पहले तो आपको इतना याद रखना है कि ये सारी कंडीशन होगी तब किसी पादप में क्या होगा, आपका परपरागण होगा। तो सबसे पहले क्या होता है, स्वबंधता, सेल्फ स्टेरिलिटी, उसकी बात करते हैं। क्या होता है ना कि कुछ प्लांट ऐसे होते हैं, क्या लिखा है, सेल्फ स्टेरिलिटी। सेल्फ मतलब खुद का। मान लो ये प्लांट है, इसका ये फ्लावर है, इस फ्लावर पे क्या है आपका, इस फ्लावर पे ये पोलन ग्रेन है, सॉरी ये आपका स्टेमिन था और ये आपका क्या है, आपका कार्पल है। अब इस पादप में क्या होगा कि परागकण यहां से निकलकर यहां पर चला जाएगा, मतलब सेल्फ उसी फ्लावर के वतिकाग्र पर चला जाएगा, परंतु यहां पर क्या होगा, अंकुरण ही नहीं होगा। मतलब सेल्फ स्टेरिलिटी क्या है कि अगर उसी पादप का परागकण उसी पादप की वतिकाग्र पर जाएगा तो वहां पर अंकुरण ही नहीं होगा, पराग नली ही नहीं बनेगी। ये पादप पराग नली कब बनाएंगे, जब अन्य पादप का, उसी जाति के अन्य पादप का परागकण आएगा। अगर उसी पादप का परागकण आएगा तो इसके अंदर, ध्यान से सुनो, अगर उसी पादप का परागकण आएगा तो इसके अंदर क्या नहीं होगा, इसके अंदर अंकुरण ही नहीं होगा। जब अंकुरण ही नहीं होगा तो पोलन ट्यूब ही नहीं बनेगी, और पोलन ट्यूब ही नहीं बनेगी तो उसका स्थानांतरण नहीं होगा नर युग्मक का, ठीक है। तो सेल्फ स्टेरिलिटी क्या होता है, ध्यान से सुनो, कुछ पादपों में, सभी में नहीं, कुछ पादपों में यदि पुष्प के परागकण उसी पुष्प की वतिकाग्र पर पहुंच जाते हैं तो वह अंकुरित नहीं होते हैं, इसे स्वबंधता कहते हैं, सेल्फ स्टेरिलिटी कहते हैं। एग्जाम्पल आपका आ गया राखी बेल हो गया, अंगूर हो गया, आलू हो गया, तंबाकू, चाय, सेब, ये सब इसके एग्जाम्पल हो गए, ठीक है। जब अन्य पादप का परागकण आएगा ना तभी वो अंकुरित होगा। फिर आता है यूनिसेक्सुअलिटी। मान लो कोई प्लांट है, मान लो ये प्लांट है, अब इसका फ्लावर ही क्या है आपका, यूनिसेक्सुअल है, मतलब इस फ्लावर के पास में सिर्फ आपका क्या है, आपका एंड्रोशियम है, और ये प्लांट है इसके पास में सिर्फ गाइनोशियम है। तो क्या इनमें आपका पर स्वपरागण होगा? स्वपरागण होगा ही नहीं। आपका प्लांट जब यूनिसेक्सुअल होगा, ध्यान से सुनो, प्लांट जब यूनिसेक्सुअल होगा या तो प्लांट में आपका एंड्रोशियम होगा या फिर गाइनोशियम होगा, मतलब मेल फ्लावर होगा या तो या फिर फीमेल फ्लावर होगा। तो जब आपका प्लांट क्या होगा, यूनिसेक्सुअल होगा, तो उसमें भी क्या होगा, आपका क्रॉस Pollination होगा, ठीक है। क्या लिखा है, कुछ पौधों में पुष्प कैसे होते हैं, एक लिंगी होते हैं। इन पुष्पों में नर व मादा दोनों में से कोई एक प्रकार का जनन अंग होता है। इनमें क्या होता है, परपरागण होता है। यदि नर व एक लिंगी होते हैं, पुष्पों में नर और मादा दोनों में से कोई एक प्रकार के जनन अंग होते हैं, अतः इनमें परपरागण ही होता है। बिल्कुल सिंपल सी लाइन है। तो हमने क्या देखा कि सबसे पहले देखिए हमने स्वयं मंदता देखी, मतलब कि परागकण उसी पुष्प की वतिकाग्र पर चला जाएगा परंतु वो अंकुरित ही नहीं होता है, तो वो क्या कहलाती है, स्वयंमंदता कहलाती है। फिर बात आती है एक लिंगी, अगर प्लांट एक लिंगी है तो उसको दूसरे पुष्प पर जाना ही पड़ेगा, तब परागकण होता है। थर्ड, भिन्न काल परिपक्वता, नाम से ही समझ में आ रहा है, डाइकोगैमी बोलते हैं, भिन्न काल परिपक्वता। भिन्न मतलब क्या होता है, अलग अलग समय पर। मान लो ये प्लांट है, ये फ्लावर है, अब फ्लावर में आपका पुंकेसर भी है और क्या है आपका, वतिकाग्र भी है, पुंकेसर भी है और वतिकाग्र भी है, परंतु इनके परिपक्वन का समय अलग है। मतलब कुछ प्लांट ऐसे हैं जिसमें फ्लावर तो क्या है, बाइसेक्सुअल ही है। ध्यान से सुनो, फ्लावर तो आपका बाइसेक्सुअल ही रहेगा, द्विलिंगी पुष्प ही रहेगा, परंतु उस फ्लावर में क्या हो जाएगा, उस फ्लावर के अंदर क्या हो जाएगा आपका, भिन्न काल परिपक्वता हो जाएगी। मतलब मान लो कि पुंकेसर पहले परिपक्व हो गए और वतिकाग्र परिपक्व हुआ ही नहीं, और जब तक वतिकाग्र परिपक्व हुआ सारे पुंकेसर के पराग सॉरी परागकण जो थे हवा में उड़ गए, अब वतिकाग्र के लिए परागकण ही नहीं बचा। या फिर मान लो वतिकाग्र पहले ही मैच्योर हो गई और पुंकेसर लेट मैच्योर हुए आपके, मतलब कहीं ना कहीं फ्लावर तो आपका बाइसेक्सुअल ही है, परंतु उसमें मैच्योरेशन टाइम अलग अलग हो जाता है कि कभी वतिकाग्र पहले परिपक्व हो जाता है तो कभी आपका क्या हो जाता है, पुंकेसर पहले वती परिपक्व हो जाता है, ठीक है। तो भिन्न भिन्न मतलब क्या होता है, अलग अलग होता है, काल मतलब टाइम और परिपक्वता मतलब मैच्योरेशन। तो जब पादपों के पुष्पों में परागकोश व वतिकाग्र के परिपक्व होने का समय क्या हो, अलग अलग हो। पूर्वता में क्या होता है, प्रोटोएंड्री, जिसमें क्या होता है, पुंकेसर पुंकेसर पहले परिपक्व होते हैं और वहीं इसके अंदर क्या होता है, स्त्री केसर पहले परिपक्व होता है। क्लियर है? मतलब फ्लावर बाइसेक्सुअल होगा बट मैच्योरेशन टाइम अलग अलग हो जाएगा। ठीक है, तो देखो पुंकेसर के लिए क्या आ गया, एग्जाम्पल है आपका साल्विया में परागकोश वतिकाग्र से पूर्व ही परिपक्व हो जाते हैं, इसे हम क्या बोलते हैं, प्रोटोएंड्री बोलते हैं। डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा प्रोटोएंड्री क्या होता है, इंपॉर्टेंट है, वन मार्क्स के क्वेश्चन में पूछ लिया व्हाट इज अ प्रोटोएंड्री। पूर्वता क्या होती है, तो जब परागकण या सॉरी जब परागकोश वतिकाग्र से पहले परिपक्व हो जाते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं, पूर्वता बोलते हैं। किसमें मिलता है, साल्विया में। स्त्री पूर्वता क्या होता है, पौधों में वतिकाग्र परागकोश से पूर्व परिपक्व होता है, जिसे हम स्त्री पूर्वता प्रोटोगाइनी बोलते हैं। देखो प्रोटोएंड्री बोला है पुंकेसर या फिर परागकोश का पहले परिपक्वन को, और प्रोटोगाइनी हमने किसके लिए बोला है, आपके वतिकाग्र परिपक्वन को। बताओ चले आगे, सिंपल सा है। फिर आता है आपका क्या, हर्कोगेमी। क्या है, हर्कोगेमी। अब इसमें क्या होगा कि हर्कोगेमी में समझना, ये वर्तिकाग्र। अब देखो इसमें क्या है, मैचुरेशन, परिपक्वन भी क्या हो रहा है, परिपक्वन काल भी समान है, परिपक्वन काल क्या है, परिपक्वन काल समान है, मतलब आपका परागकोश और वर्तिकाग्र साथ साथ परिपक्व होते हैं, परंतु किसी न किसी संरचनात्मक अवरोध के कारण, स्ट्रक्चरल बैरियर के कारण क्या होते हैं, परागकण पराग कण जो होते हैं वतिकाग्र पर नहीं जा पाते हैं। तो अर्कोगेमी में क्या होता है, उनका मैचुरेशन, किसका, परागकोश का और वतिकाग्र का मैचुरेशन तो साथ होता है, परंतु उसका संरचनात्मक अवरोध के कारण उनका क्या नहीं हो पाता है, स्वपरागण नहीं हो पाता है। तो कुछ पौधों में पुष्पों की वतिकाग्र व परागकोश के बीच प्राकृतिक संरचनात्मक अवरोध होते हैं, जिससे क्या होता है, वो नहीं मिल पाते हैं। कैरियोफिलेसी कुल के पादपों में वतिकाग्र की लंबाई पुंकेसर से काफी अधिक होने के कारण इनके बीच में परागण संभव नहीं है। ठीक है, और आंख व मदार के पराग कण पराग पिंडों में व्यवस्थित रहते हैं। इन पराग पिंडों को कीट द्वारा ही हटाया जाता है, अतः पर परागण ही संभव है। ठीक है, तो मैच्योरेशन पीरियड सेम है, परंतु फिर भी उनमें स्वपरागण नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि या तो उसके अंदर स्ट्रक्चरल बैरियर मिल रहा है, कोई ना कोई संरचनात्मक अवरोध है, उसके कारण उसमें क्या नहीं हो पा रहा आपका, उसके कारण उसमें आपका स्वपरागण नहीं हो पा रहा है। फिर आता है विषम वतिकाग्र, मतलब कि जो आपका वतिकाग्र है उसकी क्या होती है, लंबाई अलग-अलग होती है। ठीक है, मान लो ये आपका थैलेमस, विषम, देखो विषम वतिकाग्र, समझना, और यहाँ पर मान लो ये आपका पुंकेसर है। तो देखो वतिका की लंबाई तो क्या हो गई, बहुत ही ज्यादा हो गई। ठीक है, अब वतिका की लंबाई बहुत ज्यादा हो गई तो पुंकेसर क्या रह गए, छोटे रह गए। वतिका की लंबाई ज्यादा हो गई, पुंकेसर छोटे रह गए, क्या इसमें परपरागण होगा? सॉरी, स्वपरागण होगा? नहीं, इसमें स्वपरागण नहीं होगा। अब परागकण को तो बाहर से ही आना पड़ेगा ना। मतलब आप देख रहे होंगे कि बाइसेक्सुअल फ्लावर होने के बाद में भी स्वपरागण नहीं होता है। क्यों? क्योंकि मान लो किसी के अंदर क्या हो जाता है आपका डाइकोगेमी हो जाता है, मतलब मैचुरेशन पीरियड अलग-अलग हो जाता है। किसी के अंदर क्या हो जाता है आपका स्ट्रक्चरल बैरियर हो जाता है, क्लियर। और किसी के अंदर आपका विषम वतिकाग्र हो जाता है, मतलब वतिकाग्र की लंबाई अलग-अलग हो जाती है, या तो वतिका की लंबाई बहुत अधिक हो जाती है या वतिका की लंबाई बहुत छोटी हो जाती है। तो कुछ पुष्पों में वतिका की लंबाई अलग-अलग प्रकार की होती है। प्रम्यूला पादपों में दो प्रकार के पुष्प है, जिसमें एक की वतिका की लंबाई पुंकेसर, वतिका लंबी पुंकेसर छोटे, और दूसरे में क्या है, वतिका छोटी और पुंकेसर लंबे। ठीक है, इस प्रकार के पौधे द्विरूपी पुष्प लगते हैं, अतः स्वपरागण संभव न होकर इनमें क्या होता है, सिर्फ परपरागण होता है। तो आपको क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा कि कौन-कौन सी अनुकूलतम है, कौन-कौन सी कंडीशन है जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ क्या होना चाहिए, आपका परपरागण होना चाहिए। तो ये कंडीशन है। स्वबंधता मतलब कि फ्लावर बाइसेक्सुअल है, मतलब उसमें नर जननांग भी है मादा जननांग भी है, परंतु क्या होता है कि अगर उसी का परागकण आएगा ना उसी पादप का, तो वो अंकुरित ही नहीं होगा। फिर आ गया आपका एक लिंगीशी, मतलब यूनिसेक्सुअल फ्लावर है तो उसमें नहीं होगा। ठीक है, भिन्न गार परिपक्वता, बाइसेक्सुअल फ्लावर है पर मैचुरेशन टाइम अलग-अलग है। फिर आता है आपका क्या, हर्कोगैमी। हर्कोगैमी में क्या हो गया कि स्ट्रक्चरल बैरियर आ जाएंगे और विषम वतिका में वतिका की लंबाई अधिक कम होती रहेगी, तो उसके कारण क्या होगा, इन सब के रिजल्ट, इन सब का रिजल्ट क्या है, इन सब का रिजल्ट है आपका क्या होगा, परपरागण। कि इन सब का रिजल्ट है कि पादप में क्या होगा, परपरागण होगा। ठीक है, और वैसे ही आपसे पूछे कि कौन-कौन सी कंडीशन है जब प्लांट में आपका क्या होगा, सेल्फ Pollination होगा, तो आपका ये तीनों है, ये तीनों कंडीशन है। बताओ यहां तक समझ में आया?
यस या नो बताना मुझे ध्यान से, क्योंकि कोई डाउट नहीं होना चाहिए आप लोगों को किसी भी टाइप का इसमें, ठीक है? किसी भी टाइप का कोई डाउट नहीं होना चाहिए, सारे पॉइंट अच्छे से क्लियर होने चाहिए। आज की क्लास को वापस रिवाइज करवाती हूं मैं आपको, ध्यान से समझते हुए चलना। सबसे पहले हमने क्या देखा? सबसे पहले हमने देखा परागण क्या होता है। परागकोश से परागकण का वतिकाग्र पर जाना परागण कहलाता है। परागण दो प्रकार का होता है, स्वपरागण और परपरागण। प्लांट सेम होता है तो क्या होता है आपका स्वपरागण है, मतलब परागकण उसी पादप के पुष्प की वतिकाग्र पर जाता है, और अगर परागकण अन्य पुष्प की वतिकाग्र पर जाता है, अन्य पादप के पुष्प की वतिकाग्र पर जाता है। स्वपरागण दो प्रकार का है आपका, स्वयुग्मन और सजात पुष्पीकरण। संयुग्मन क्या होता है? प्लांट भी सेम है, फ्लावर भी सेम है, मतलब जब परागकण उसी पादप के उसी पुष्प की वतिकाग्र पर जाता है, और जिटेनोगैमी में जब परागकण उसी पादप के अन्य पुष्प की वतिकाग्र पर जाता है। बात करते हैं क्रॉस Pollination की, तो इसके अंदर जो होता है प्लांट आपका कैसा हो जाता है, डिफरेंट हो जाता है, और फ्लावर भी आपका डिफरेंट हो जाता है। फिर हमने क्या देखा कि कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिसमें दो तरह के फ्लावर होते हैं, एक क्लोज फ्लावर और एक ओपन, ओपन फ्लावर, ठीक है। क्लोज फ्लावर को हमने क्या बोला है, अनुन्मूल्य क्लिस्मोगैमस बोला है, इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, स्वपरागण होगा। और ओपन फ्लावर को हमने उन्मूल्य बोला है, चेस्मोगैमस बोला है, ठीक है। इसमें पुष्प कैसे होते हैं, खिलते हो, खिलते हैं आपके पुष्प। फिर स्वपरागण कौन कौन सी कंडीशन में स्वपरागण होगा, तो आपका बताया है कि प्लांट कैसा होना चाहिए, बाइसेक्सुअल होना चाहिए, समकाल परिपक्वता होनी चाहिए, मतलब मैच्योरेशन पीरियड सेम होना चाहिए, और अनुन्मूल्य मतलब फ्लावर कैसे होने चाहिए, क्लोज होने चाहिए। फिर, फिर हमने बात करी कंडीशन की कि परपरागण के लिए कैसी कंडीशन होनी चाहिए। पहली कंडीशन सेल्फ स्टेरिलिटी, मतलब फ्लावर बाइसेक्सुअल है परंतु अगर उसी फ्लावर का उसी प्लांट का आपका परागकण आएगा तो वो वहां पर अंकुरित ही नहीं होगा, ठीक है। अगर सेम मतलब अगर अदर प्लांट का आएगा तो ही वो अंकुरित होगा। एक लिंगशी मतलब प्लांट अगर यूनिसेक्सुअल हुआ तो भी परपरागण ही होगा। भिन्न काल परिपक्वता मतलब कि प्लांट तो आपका कैसा है, फ्लावर बाइसेक्सुअल है, परंतु उसमें जो वतिकाग्र है और परागकोश उसका मैचुरेशन पीरियड अलग अलग है। अगर परागकोश पहले मैच्योर होते हैं तो उसे हम पूर्वता प्रोटोएंड्री बोलते हैं, अगर वतिकाग्र पहले मैच्योर होता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, प्रोटोगाइनी बोलते हैं। हर्कोगैमी क्या होता है कि परिपक्वन मैचुरेशन पीरियड सेम है परंतु स्ट्रक्चरल बैरियर के कारण वहां पर स्वपरागण नहीं हो पाता है और वहां पर क्या होगा, परपरागण ही होगा। और विषम काल वतिक, विषम काल सॉरी विषम वतिकाग्र, ठीक है, इसके अंदर क्या होता है, वृतिका की लंबाई अलग अलग होती है। अब ध्यान से सुनो, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ेंगे यहां पर बता देती हूं मैं।
नेक्स्ट लेक्चर में। हम्म क्या बताया मैंने आपको? पर परागण में, सुनो ध्यान से सुनना, नेक्स्ट लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ेंगे? पर परागण के कारक, ठीक है, कारक की, कारक की, फैक्टर की, मतलब यहाँ पर पुष्प है और यहाँ पर मान लो दूसरा पुष्प है, तो परागकण यहाँ से यहाँ कैसे जाएंगे, उन्हें कोई कारक चाहिए होगा, कोई वेक्टर चाहिए होगा, तो उनकी बात करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके कारक होते हैं बायोटिक, अबायोटिक, जल से होता है, वायु से होता है, सब बताऊंगी मैं आपको, ठीक है। उसके बाद में हम क्या पढ़ेंगे? स्वपरागण के लाभ, के क्या-क्या लाभ हैं और उसकी हानि, और फिर हम पढ़ेंगे पर परागण के लाभ व हानि। क्लियर है? आया समझ में आज के लेक्चर में? अब ये नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। आज के लेक्चर में हम लोगों ने क्या पढ़ा? डेफिनेशन पढ़ी कि परपरागण क्या होता है, स्वपरागण क्या होता है, कौन-कौन सी कंडीशन है जिसमें परपरागण होगा और कौन-कौन सी कंडीशन है जिसमें स्वपरागण होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे वेक्टर्स की, ठीक है, कि परपरागण के लिए कौन-कौन से वेक्टर्स होते हैं, बायोटिक, अबायोटिक, जैविक, अजैविक। जैविक में भी आपकी मक्खियां आते हैं, सांप वगैरह आते हैं, सबसे होता है, ठीक है। और अजैविक में वायु से होता है, आपका ज-, जल से होता है, ठीक है, हवा से होता है, ठीक है। और उसके बारे में बात करेंगे, डिटेल में बात करेंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है। अब मुझे बताओ आज के लेक्चर में कोई डाउट किसी को? वैसे तो मेरे अकॉर्डिंग किसी को कोई डाउट नहीं होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो अच्छे से पढ़ना इसको, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। I hope आप सभी लोगों को आज का लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए tata, bye bye and thank you. हंसते रहिए एंड मुस्कुराते रहिए।